इस वीडियो में हम इस दवाई के उपयोग, डोज, उपयोग करने का तरीका और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानेंगे। दवाइयों की अधूरी जानकारी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें और दवाई के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करें। Neeri Syrup एक ayurvedic dava है, इसलिए इसमें कई प्रकार की अलग अलग तरह की जड़ी बूटियाँ होती हैं, जैसे कि गोखरू, दारू हल्दी, सहदेवी, वरुण, मकोई, पाषण मेदा। इनके अलावा भी इसमें बहुत सारी अलग अलग तरह की जड़ी बूटियाँ होती हैं। ये जड़ी बूटियाँ शरीर से मूत्र के उत्सर्जन में सुधार करने में मदद करती हैं, सूजन को कम करती हैं, लीवर के फंक्शन में सुधार करती हैं और इन्फेक्शन को कम करती हैं। बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकने और इन्फेक्शन को ख़त्म करने का काम भी करती हैं। इसलिए neeri syrup का उपयोग गुर्दे की पथरी यानी कि kidney stone में किया जाता है, गुर्दे की दूसरी बीमारियों के इलाज में किया जाता है, urineinfection जिसे यूटीआई भी कहा जाता है उसके इलाज में भी इसका यूज़ किया जाता है, renal glycosuria के ट्रीटमेंट में भी इसका यूज़ किया जाता है, antioxidant के रूप में भी इसका यूज़ हम कर सकते हैं, kidney detox और क्लीनिंग के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। एडल्ट पर्सन इसकी डोज दिन में दो बार दो छोटी चम्मच यानी कि 10 एम एल ले सकते हैं और अगर दो साल से 12 साल तक की एज है तो एक चम्मच यानी 5 एम एल दिन में दो बार ले सकते हैं। Neeri Syrup की डोज रोगी की आयु, रोगी की बीमारी और दूसरे fectors के आधार पर अलग-अलग भी हो सकती है।
इस सिरप को आधा कप गुनगुने पानी में मिलाकर लिया जाता है और इसे खाना खाने के पहले भी ले सकते हैं और खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं।
प्रेग्नेंट लेडीज़ में और स्तनपान कराने वाली लेडीज़ में इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं और बच्चे को नुकसान हो सकता है इससे, इसलिए neeri syrup का उपयोग उनको नहीं करना चाहिए। neeri syrup के साइड इफ़ेक्ट्स तभी आते हैं जब आपको इसमें पाई जाने वाली किसी भी जड़ी बूटी से कोई एलर्जी हो। ये वीडियो केवल दवाई की जानकारी के लिए है। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई लेना स्वास्थ्य के लिए घातक हो सकता है, इसलिए दवाई हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही लें। स्वास्थ्य और दवाइयों से संबंधित जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।